मैं आपको बताने वाला हूँ कि सेट्स क्या होते हैं, यानी कि samuchay kya hota Hai. यदि आप kaksha 11 पढ़ रहे हैं और आपको सेट समझ में नहीं आता है तो दोस्तों इस वीडियो को एंड तक देखना। इस वीडियो में आपको पूरा समझ में आ जाएगा कि सेट क्या होते हैं, सेट कितने प्रकार के होते हैं और सेट से जुड़े और भी चीज़ें होती हैं, वो सब कुछ आज आपको पता चल जाएंगी, सब कुछ आप सीख जाएंगे। ठीक है, सबसे पहले तो सेट है। सेट का मतलब होता है samuchay. ठीक है, सेट का मतलब होता है samuchay. तो samuchay शब्द से ही आप लोगों को पता चल रहा होगा कि samuchay का मतलब होता है जहां लोग जुड़े हुए हों। ठीक है, तो जब बहुत सारी वस्तुएं एक साथ होती हैं तब वहां एक samuchay बनता है, एक समूह बनता है। तो जो समूह बनता है उसे हम लोग गणित की भाषा में samuchay बोलते हैं। जैसे कि, अ, हम बात करें एक क्लास की, ठीक है, तो क्लास में जितने बैठे हैं, बच्चे बैठे हैं, तो हम उसे कहेंगे कि बच्चों का samuchay, यानी कि बच्चों का समूह भी कहते हैं। ठीक है, नॉर्मली बच्चों का समूह कहते हैं, तो हम कहेंगे बच्चों का samuchay. ठीक है ना, तो कक्षा 6 के सभी बच्चों का samuchay पर लेने के लिए किसी भी तरह के samuchay को बताने के लिए, अ, क्या करते हैं, ए से डिनोट करते हैं उससे। जैसे कि यहाँ पर एक क्लास के बच्चे हैं, ठीक है, चलिए मान लेते हैं kaksha 11 में और भी सारे बच्चे हैं, लेकिन हम इनकी बात कर रहे हैं। ठीक है, तो जो ये बच्चे हैं ये kaksha 11 के हैं, तो हम इसको एक कोष्टक में लिख देते हैं, इसे करली ब्रैकेट कहते हैं या मंझला कोष्टक भी कहते हैं। तो इसे, तो क्लास में इतने सारे बच्चे हैं, ठीक है, तो इन बच्चों को हम क्या कहेंगे कि ये बच्चों का क्या है, समूह है, बच्चों का समूह है। तो गणित की भाषा में इसे कहेंगे samuchay है, बच्चों का samuchay. किस किस क्लास के हैं, ये class 11 के बच्चे हैं। ठीक है ना, samuchay को बताने के लिए देखिए ए लिख देते हैं, क्या लिख देते हैं, ए। ठीक है, क्या है ये, ए। तो यदि ए लिखा हुआ है, ठीक है, तो हम कहेंगे ए कोई samuchay है, यानी कि ए क्या है, samuchay है। तो चलिए दूसरा एग्जांपल लेते हैं। जैसे कि ए बराबर हम क्या कर देते हैं, देखिए मेरे पास एक मार्कर है, तो एक मार्कर है, अकेला है। यदि मैं एक पैकेट मार्कर रख दूं, यानी कि दस, दस मार्कर रख दूं या 15 या 20 मार्कर रख दूं, ठीक है, तो मैं क्या बोलूंगा कि मार्कर्स का सेट, यानी कि मार्कर का samuchay. तो मैं यहाँ पर इस तरह से लिख सकता हूं, लाल मार्कर, सफेद मार्कर, तो ऐसे, तो ए, तो यानी कि मार्कर का samuchay होगा। क्या होगा ये, मार्कर का samuchay. ए बराबर भारत की नदियां, भारत की नदियां, ठीक। तो यहाँ पर ए बराबर भारत की नदियां। अब जब हम गणित में रफ में से इस तरह से लिख देते हैं तो इसका मतलब ये हो जाता है कि ए कोई samuchay है जिसमें सभी भारत की नदियों को कवर किया गया है, ठीक है। और जैसे अब मैं एक गांव की बात करूं तो ए बराबर गांव के बुजुर्ग, तो यहाँ पर ए गांव के बुजुर्ग, ठीक है, ए बराबर गांव के बुजुर्ग। तो इससे पता चल जा पता चल जाता है कि मैं किसकी बात कर रहा हूँ, गांव के जितने भी बुजुर्ग लोग हैं, सियाने लोग हैं, उनकी बात कर रहा हूँ, ठीक है। तो इस तरह से समूह को ही samuchay कह देते हैं। अब मैं और क्लियरिटी लाता हूँ, ठीक है, आपको और जो कंफ्यूजन है उसे और अच्छे से क्लियर करता हूँ। देखिए यहाँ पर ए बराबर अंग्रेजी वर्णमाला का samuchay, अंग्रेजी वर्णमाला, अंग्रेजी वर्णमाला के अक्षर, ठीक है। यहाँ से अंग्रेजी वर्णमाला में कितने अक्षर होते हैं, छब्बीस अक्षर होते हैं, छब्बीस लेटर होते हैं ए से जेड तक, ठीक है। तो मैं इसे इस तरह लिख सकता हूँ, ए बराबर A B C D E और ऐसे जेड तक लिख सकता हूँ, ठीक है। तो ये हो गया ए बराबर ए बी सी डी से जेड तक, तो मतलब कि ये हो गया अंग्रेजी वर्णमाला के अक्षर। तो ये हमने अंग्रेजी वर्णमाला के अक्षर का samuchay बना लिया, ठीक है। तो इस तरह से हम और भी लिख सकते हैं, जैसे कि यहाँ पर हम लिखते हैं ए बराबर प्राकृत संख्याओं का samuchay. तो प्राकृत संख्या कौन होती है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, ऐसे प्राकृत संख्याएं बढ़ती जाती हैं। तो ये होती हैं प्राकृत संख्याओं का samuchay, यानी कि जितने भी प्राकृत संख्या हैं उनको हमने एक साथ लिख लिया या काउंट कर लिया या एक साथ चर्चा कर रहे हैं सभी प्राकृत संख्याओं की, तो हम कहते हैं कि ये क्या है, ए samuchay, ठीक है, ये प्राकृत संख्याओं का समूह यानी कि प्राकृत संख्याओं का samuchay. अब यहाँ पर एक बात और आपको ध्यान में रखना है कि जब भी हम samuchay को लिखते हैं, ठीक है, तो जो ये करली ब्रैकेट के अंदर हम लिखते हैं, जो लेटर्स लिखते हैं, काउंटिंग लिखते हैं, कुछ भी लिखते हैं, तो इनको स्मॉल लेटर में लिखते हैं, छोटे अक्षरों में लिखते हैं। जैसे कि यहाँ पर मैंने ये लिखे ए बी सी डी, तो ये सब क्या है, छोटे अक्षर हैं अंग्रेजी वर्णमाला के। और जो बाहर लिखते हैं, तो हम जो बाहर लिखते हैं इनको हमेशा कैपिटल लेटर में लिखते हैं, यानी कि बड़े अक्षर में लिखते हैं। अब यहाँ पर कुछ और भी लेटर हो सकते हैं, जैसे कि ए है, यहाँ पर बी हो सकता है, डब्ल्यू हो सकता है, ओ हो सकता है, आर हो सकता है, ठीक है, और जेड हो सकता है, तो ये भी हो सकते हैं, ठीक है। तो इनसे भी हम samuchay को डिनोट कर सकते हैं, बता सकते हैं, लेकिन ध्यान में यही रखना है कि जो ये है बड़े लेटर, इनको बाहर रखना है हमेशा, और कोष्टक के अंदर, मंझले कोष्टक के अंदर या करली ब्रैकेट के अंदर आपको हमेशा छोटे अक्षर का यूज करना है, ठीक, इस तरह से। तो ये होते हैं दोस्तों आपके samuchay. अब बात करते हैं samuchay की परिभाषा की, ठीक। तो ये देख सकते हैं परिभाषा है, ठीक है। परिभाषा के अनुसार सुपरिभाषित वस्तुओं के समूह को samuchay कहते हैं, यानी कि well defined, well defined collection of things is a set, ठीक। तो वस्तुओं के सुपरिभाषित समूह को या संग्रह को सेट कहते हैं या samuchay कहते हैं, ठीक है। अब सुपरिभाषित का मतलब क्या है? सुपरिभाषित का मतलब होता है कि ऐसा संग्रह हो, ऐसा समूह हो जिसको, जिसके बारे में सभी के मत, सभी के ख्याल एक से हों, ठीक है। तो इसको ऐसे समझते हैं एग्जाम्पल से। देखिए कोई कक्षा दस है और इसमें मैं पढ़ाता हूँ, ठीक है। अब मैं पढ़ाता हूँ और मैंने पढ़ाया इसे मान के चलिए दो महीने, ठीक है। अब मैंने दो महीने पढ़ाए तो मुझे पता चल गया कि इसमें कौन कौन से बच्चे हैं, इतने सारे बच्चे हैं। तो अब कोई मुझसे पूछेगा तो मैं क्या कहूँगा, जो मुझे, जो मुझे पसंद होंगे बच्चे या जो मेरी नज़रों में होशियार होंगे, मैं उन्हीं को कहूँगा कि ये बच्चे होशियार हैं, ठीक है। तो मैं इसको कहूँगा, इसको कह दूंगा, इसको, इसको, इसको और इसको, यानी कि एक दो तीन चार पाँच, मैं पांच छात्रों को होशियार कह दूंगा कि ये इंटेलिजेंट है, पढ़ने में ठीक है। लेकिन अगर कोई और टीचर आता है, कोई और आता है और वो भी पढ़ाता है, ठीक है, तो वो, आ, वो हो सकता है दूसरे बच्चों को बता दे कि ये बच्चे होशियार हैं। मान के चलिए वो वाला इसको बता देता है, इसको, इसको, इसको और इसको। अब मान के चलिए दो को बच्चों को छोड़ देता है, इसको छोड़ देता है और इसको छोड़ देता है, तो उसकी नज़रों में कोई और होशियार है, मेरी नज़रों में कोई और होशियार है। तो इस तरह से क्लास दस के बच्चों का जो होशियार बच्चे हैं, उन होशियार बच्चों का समूह को हम samuchay नहीं कहेंगे, ठीक है। तो परिभाषित का मतलब ऐसा होता है जो सबको पता हो, यानी कोई एक व्यक्ति किसी चीज के बारे में जो सोचता है वही दूसरा व्यक्ति भी उस चीज के बारे में सोचे, तीसरा व्यक्ति भी उस चीज के बारे में सोचे। जैसे कि अगर हम बात करते हैं कि यानी कि जो इंग्लिश भाषा के जितने भी स्वर हैं, तो अगर मैं कहता हूँ अंग्रेजी भाषा के स्वर, तो आपको तुरंत दिमाग में बात आ गई होगी अंग्रेजी भाषा के स्वर मतलब कि ए ई आई ओ यू की बात चल रही है, ठीक है। तो हम ये कहेंगे कि ए बराबर ए ई आई ओ यू। तो ये ऐसा कलेक्शन है, ये ऐसा कलेक्शन है, ऐसा सेट है, ऐसा समूह है जिसको मतलब जिसे सब कोई जानते हैं, हर कोई जानता है। बच्चे से पूछो तो जानेगा, किसी बड़े से पूछो तो जानेगा, किसी टीचर से पूछो, किसी अधिकारी से पूछो, तो यदि आप उससे कहेंगे कि अंग्रेजी वर्णमाला के स्वरों का सेट यानी कि स्वरों का samuchay, तो तुरंत समझ जाएगा कि आप किसकी बात कर रहे हैं, ठीक है। तो ऐसा समूह होना चाहिए, ऐसा संग्रह होना चाहिए, ऐसा सेट होना चाहिए जिसके बारे में सब कोई एक सा बताए, जिसके बारे में सबको पता हो, ठीक है। ये नहीं कि आपने ही किसी को, अगर ऐसा ग्रुप है, ऐसा संग्रह है जिसके बारे में केवल आपको पता है, दूसरे को पता नहीं है, हो सकता है दो चार लोगों को पता है लेकिन अधिक लोगों को पता नहीं है, तो ऐसे समूह को, ऐसे संग्रह को हम सेट के अंदर नहीं रखेंगे, samuchay के अंदर नहीं रखेंगे, ठीक है। तो इसी का, तो सुपरिभाषित का मतलब यही होता है कि ऐसा समूह होना चाहिए, ऐसा संग्रह होना चाहिए जो कि सबको पता हो। चलिए अब देखते हैं कि एलिमेंट्स ऑफ अ सेट, समुच्चयों के अवयव, ये क्या चीज होती है, ठीक है। तो ये नई चीज क्या है मैं आपको समझा देता हूँ। जैसे कि हमने एक सेट लिया ए बराबर अंग्रेजी वर्णमाला के स्वरों का samuchay ए ई आई ओ यू, ठीक है। तो ये एक हमने सेट ले लिया, अंग्रेजी वर्णमाला के स्वरों का सेट ले लिया, ठीक है, samuchay ले लिया। तो यदि आपको लिखना हो तो लिख भी सकते हैं कि इसकी जो परिभाषा वो इस तरह से है कि samuchay जिनसे मिलकर बनता है, ठीक है ना, samuchay जिनसे मिलकर बनता है उनको samuchay के अवयव कहते हैं। जैसे कि अब जो एक सेट बना है, एक samuchay बना है, ये ए ई आई ओ यू से मिलकर बना है, तो इन सभी को क्या बोलेंगे, अवयव बोलेंगे या एलिमेंट बोलेंगे, ठीक है। इस तरह से तो ये ए क्या है, एक अवयव है, ई भी क्या है, एक अवयव है, एलिमेंट है, ठीक है। ये सभी क्या है, इस samuchay के अवयव हैं या फिर एलिमेंट भी बोल सकते हैं। जैसे मैं एक सेट और लेता हूं, प्राकृतिक संख्याओं का samuchay एक दो तीन चार पाँच और ऐसे ही आगे, ठीक है। तो यहाँ पर एक, एक क्या होगा, इस samuchay, हमने एक samuchay लिया है, तो ये samuchay किन से मिलकर बना है, एक दो तीन चार पाँच, यानी कि ये जो गिनती है, जो ये अक्षर है, इनसे मिलकर बना है। तो इस samuchay का एक क्या हो जाएगा, एक अवयव हो जाएगा, ठीक है, अवयव या एलिमेंट। दो भी एक अवयव हो जाएगा, तीन भी एक अवयव हो जाएगा, ठीक है, चार भी एक अवयव हो जाएगा। ये पद होते हैं, इनको हम क्या बोलते हैं, अवयव। ये क्या होते हैं, ये हमारे अवयव होते हैं या फिर एलिमेंट्स होते हैं। लेकिन एक चीज और आपको समझना है यहाँ पर, जैसे हमको लिखना है कि ए, ए का भाग यानी कि samuchay ए का भाग है, तो ये ए छोटा वाला ए samuchay ए का एक अवयव है। क्या है, samuchay ए का एक अवयव है। तो हम इसको ये लिखते हैं, ए samuchay ए का एक अवयव है, ठीक है। हम इसे इस तरह भी लिख सकते हैं, इतनी बड़ी लंबी लाइन न लिख करके हम ऐसे लिख सकते हैं, ए ए ए का एक अवयव है, छोटा वाला ए बड़ा इस ए samuchchay ए का एक अवयव है। तो इस पूरी लाइन को हम इस तरह से भी लिख सकते हैं कि ए जो इस samuchchay ए है इसका एक अवयव है। इसका मतलब होता है जो ई की तरह निशान होता है, ये ये ई नहीं है, ठीक है, ये इस तरह से होता है ये। तो इसका मतलब ये है, ये बत, ये चिन्ह बताता है, ये चिन्ह बताता है कि ये samuchchay ए का एक भाग है। जैसे मैं ई लेता हूँ तो ई और ये ऐसे लिख लिया और हमने ए लिख लिया, तो अब ये पता चलेगा कि जो ई है ये ए का भाग है, यानी कि ए का एक अवयव है, ए का एक अवयव है। मैं आई लिखता हूँ, आई और फिर ऐसे कर देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर आई ए, तो इससे ये पता चल जाता है कि आई जो है ए का एक अवयव है, आई samuchchay ए का एक अवयव है, इससे ये पता चलता है, ठीक है, इस चिन्ह से। तो हम इसे बोलते हैं बिलोंग्स टू, क्या बोलते हैं इसको, बिलोंग्स टू बोलते हैं, या फिर चिन्ह होता है, ये होता है एप्सिलॉन चिन्ह, क्या होता है, एप्सिलॉन, ठीक है। तो ये एप्सिलॉन साइन है, एप्सिलॉन का चिन्ह है। तो इसका यूज करके हम ये जानते हैं कि आई ए का एक samuchchay अवयव है, तो हम ये लिख सकते हैं I belongs to A, I belongs to A, यानी कि आई ए का एक अवयव है, या फिर इसे ऐसे भी लिख सकते हैं, या फिर ऐसे भी लिख सकते हैं, या फिर ऐसे भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है, सबसे ज्यादा जरूरी तो यही चीज है। अब एक और चीज आती है samuchchay के अंदर की ही चीजें हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, जैसे कि present representation of a set, ठीक है। तो samuchchay को लिखने के दो तरीके होते हैं samuchchay का प्रदर्शन। तो देखिए एक जो तरीका हमने ये लिखा है ए बराबर ए ई आई ओ यू, ये ठीक है, इस तरह से लिख दिया है, और एक ये लिख दिया हमने एक ए बराबर एक दो तीन चार पाँच, ठीक है। तो इसको और एक तरीके से हम इसको और लिख सकते हैं, मैं अभी आपको बताता हूँ। हम इसे लिख सकते हैं ए बराबर ए बराबर एक्स, यानी कि कोष्टक लगा के एक्स सच दैट, जो ये दो डॉट हैं, दो बिंदी दिखाई दे रही हैं आपको, तो इनको सच दैट बोलते हैं। एक्स सच दैट एक्स अंग्रेजी वर्णमाला का स्वर, अंग्रेजी वर्णमाला के स्वर, वर्णमाला के स्वर, ठीक है, ये हमने लिख दिया। तो ए बराबर एक्स सच दैट, इत, इतने को अलग पढ़ना है, X such that, X such that का मतलब होता है इस एक ऐसा है, ऐसा है, इस प्रकार का है, ठीक है ना। तो एक्स ऐसा है, इस प्रकार का है कि कि एक्स अंग्रेजी वर्णमाला के स्वर है। क्या है? यानी कि एक्स अंग्रेजी वर्णमाला का स्वर है, वर्णमाला का स्वर या के स्वर, ठीक है। तो इस तरह से इस, इसको हम इस वाली लाइन को ऐसे भी लिख सकते हैं, ए एक्स सच दैट एक्स अंग्रेजी वर्णमाला का स्वर। अब जो ये प्राकृत संख्या है इनको हम क्या लिख सकते हैं, ए बराबर, इसके लिए भी यही चीज लिखनी है, एक्स सच दैट एक्स प्राकृत संख्या, एक्स प्राकृत संख्या है, प्राकृत संख्या है, ठीक है। तो इस वाली लाइन को हमने ऐसे लिख दिया, नीचे वाली लाइन, ठीक है। तो एक्स ए बराबर एक्स ऐसा है कि एक्स प्राकृत संख्या है। क्या है? एक्स प्राकृत संख्या है, मतलब कि जो ये है हमने samuchay के अंदर क्या लिया है, प्राकृत संख्या लिया है। तो अब ये दो रूप क्यों है, दो तरीके क्यों है? देखिए जो दूसरा तरीका होता है, तो जब आप आगे मैथमेटिक्स पढ़ेंगे तो वहां पर लंबे लंबे सवाल होंगे, यानी कि बड़े बड़े सवाल होंगे। तो, तो बड़े बड़े सवालों को आसानी से करने के लिए हमें इस तरीके का यूज करना होता है। मान के लिए कि अगर मुझे लिखना हो भारत की सभी नदियां, तो भारत में कितनी सारी नदियां हैं, तो आप यही थोड़े लिखते रहेंगे कि भारत की ढेर सारी गंगा, यमुना, सरस्वती, जमुना, अब किताब में थोड़ी लिखते रहेंगे ये, है ना। तो ये रफ में तो हम क्या लिख सकते हैं, ए बराबर एक्स सच दैट एक्स भारत की नदियां हैं, भारत की सभी नदियां, ठीक है। तो एक्स ऐसा है, एक्स ऐसा है, एक्स सच दैट, इसको सच दैट बोलते हैं। एक्स ऐसा है, एक्स भारत की सभी नदियां हैं, एक्स भारत की सभी नदियां हैं, ठीक है। तो इस तरीके को, इस तरीके को जब हम इस तरीके से लिखते हैं तो इनको बोलते हैं रोस्टर, रोस्टर फॉर्म। क्या लिखते हैं? रोस्टर फॉर्म, रोस्टर फॉर्म, या फिर ये भी लिख सकते हैं टेबलर फॉर्म, टेबलर फॉर्म, इस तरह से, ठीक है। तो हम जो ये ऊपर वाला तरीका है इसको क्या लिखते हैं, रोस्टर फॉर्म या टेबलर फॉर्म। तो हम इसे क्या लिखते हैं, रोस्टर फॉर्म या टेबलर फॉर्म, ठीक है। इसका हिंदी होता है सारणी रूप या तालिका रूप, ठीक है। ये सारणी रूप है या फिर तालिका रूप इसे कह सकते हैं। अब जो दूसरा तरीका होता है इसको क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं set builder form, set builder form या फिर रूल फॉर्म, रूल फॉर्म। तो हिंदी में क्या बोलते हैं, samuchay निर्माण रूप या फिर प्रतीकात्मक रूप, प्रतीकात्मक रूप, इस तरह से इसको हिंदी में बोलते हैं।